वेलकम जी, राधे राधे, सभी का स्वागत है मेरे फिर से नए व्लॉग के साथ। तो बस यहाँ पे हो रही है दिन की शुरुआत, वही अपने किचन के साथ। तो हम हाउस वाइफ का तो ऐसे भैया सुबह किचन से शुरुआत होती है, रात हमारी किचन पे ही निकलती है। ठीक है जी तो यहाँ पर आ गई हूँ मैं। और यहाँ ना मैंने रात को है ना थोड़े काले चने भिगो दिए थे, क्योंकि शनिवार था, हो कई टाइम से ऐसा हो रहा है, रूटीन सा नहीं बैठ रहा है। बाकी शनिवार को काले चने वगैरह बनाने चाहिए। तो आज है ना मैंने रात को ही भिगो के रख दिए थे। तो इतनी दिमाग पे था ही नहीं प्रेशर कि सुबह क्या बनाना है क्या नहीं बनाना। तो नॉर्मल सा था कि काले चने बनाने हैं मुझे। तो यहाँ पर है ना टिफ़िन में भी वही दे दूँगी, थोड़े गाढ़े से बनाऊँगी ना तो आराम से टिफ़िन में दिए जाएँगे। लिक्विड से जो होते हैं ना वो नहीं दिए जाते, थोड़ा दिक्कत हो जाती है। और यहाँ पर आज चाट नहीं बनाऊँगी, वैसे तो मैं नॉर्मली ये जो काले चने होते हैं ना इनकी चाट बना देती हूँ, पर आज चाट नहीं बनाऊँगी, आज रोटी और ये काले चने ही खाएँगे। शाम को अगर बचे तो थोड़े से पुलाव में छोंक लूँगी। तो बस जी यहाँ पर अपने व्लॉग की यहीं से शुरुआत कर रही हूँ। देखिए हाउस वाइफ हैं तो और क्या दिखाएँगे, यही दिखाएँगे भैया खाना बना रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। और इसके अलावा तो देखिए बस यही रूटीन रहता है, तो रूटीन ही जो है मैं दिखा देती हूँ। इसके अलावा तो और कुछ नहीं, ना मैं शॉर्ट्स वगैरह डालती, कुछ नहीं डालती, क्योंकि देखिए इतना टाइम ही नहीं मिलता कि मैं सारा दिन फ़ोन पे बिज़ी रहूँ। बस ये है कि चलो एक ये है छोटा सा, इसके लिए टाइम निकालना पड़ता है, पर ये भी बहुत मुश्किल से टाइम निकल पाता है। कभी कभी तो है ना व्लॉग ऐसा ही होता है जिसकी मुझे कोई उम्मीद ही नहीं होती कि ये चलेगा, और वो थोड़ा बहुत चल जाता है। और जिसकी उम्मीद होती है कि मेहनत करी होती है कि हाँ दो दो बार है ना उसकी मेहनत करी होती है, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाता है और लगता है कि ना आज मैंने बड़ा इस पे ध्यान दे के बनाया है तो चलेगा, पर वो नहीं चलता है। चलिए ठीक है, अब मैं तो बस अपने मन के लिए बना रही हूँ और डाल रही हूँ। थोड़ा सा ये है कि काम वाम करके ये एक आधा घंटा जो फ्री होता है ना, और फ्री बैठ के जो माइंड है ना इधर से उधर घूमता है ना, बस उससे बिज़ी रहने के लिए जो है ये व्लॉग है ना मैं डाल लेती हूँ। बाकी कोई ऐसा मेरा इंटरेस्ट नहीं है। ये है कि भैया जो दिन अपनी जो डेली रूटीन है वही मैं डाल रही हूँ। इसके अलावा ये है कि नाचने गाने का या ऐसा मतलब कुछ भी वो मुझे शौक़ नहीं है। शौक़ है पर ऐसे यूँ <laughs> डालने का शौक़ नहीं है, क्योंकि शौक़ भी जब पूरा होना तो जब हमारे पास टाइम हो, जब टाइम ही नहीं है, बहुत सारी जिम्मेदारियाँ होती हैं, तो यही एक छोटा सा शौक़ है, यही पूरा हो जाए तो जी वही बहुत है। तो बस यहाँ पर है ना छो जो काले चने थे ना वो मैंने उबालने रख दिए हैं। बस सुबह से ही शुरू हो जाते हैं काम और रात तक यही रहता है। आ, कुछ एक्स्ट्रा काम लेके बैठो तो इतना सारा टाइम उसमें वो हो जाता है ख़त्म, क्योंकि दिन भी इतना छोटा है तो थोड़ा सा दिन थोड़ा बड़ा होगा ना तो एक्स्ट्रा के जो काम है वो लिए जाएँगे। अभी तो हाथ पैर ही नहीं चल रहे, इतनी ज़्यादा ठंड है। ये लगता है कि दो दिन धूप है ना अगर अच्छी सी निकल गई तो बारिश अगले दिन आनी है। बारिश आनी मतलब अभी तो तीन चार दिन से ऐसे ही हो रहा है। धूप भी आ रही है, पूरा महीना तो यूँ ही धूप ने सताया और अब जब धूप आ रही है तो अब साथ में बारिश भी आ रही है। तो ये लगता है कि कपड़े धो लो तो सुखाने की टेंशन, बस हमारी तो ज़िंदगी यूँ ही निकलनी है हम लेडीज़ की, है ना? काम के टेंशन और ये वो बस यही रहता है। सबसे बड़ी टेंशन हो जाती है कपड़ों की। और यहाँ पर बस है ना टमाटर, हरी मिर्च ये पीस लिया है और अदरक नहीं पीसूँगी क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया था सौंठ का पाउडर काफ़ी सारा है मेरे पास, तो पहले उसे ही ख़त्म कर लूँ और वो भी एक तरीके से काम करता ही है अदरक का। तो यहाँ पर है ना ये मेरा जो टमाटर है, लाल वो हरी मिर्ची है वो पिस गया है। उधर मैंने ना कढ़ाई में तेल डाल दिया है। आ, होता तो ना मैं डायरेक्ट भी आ, ये जो काले चने हैं ना वो बना देती, पर है ना इतना टाइम नहीं था क्योंकि ये था कि उसको भी स्कूल जाना है, मतलब कोई अपने सेंटर जाना है तो उसके लिए भी थोड़ा लेट हो रहा था और हो ही जाता है। देखिए सुबह के टाइम कितना ही जल्दी जल्दी करते रहो, बेशक मुझे झाड़ू पोछा बर्तन नहीं करना होता, पर और काम तो देखिए हो ही जाते हैं। जिनके प्लस ये काम भी हो जाते हैं तो उनके लिए तो और भी ज़्यादा जल्दी सुबह का उठना, फिर कम घर झाड़ना, फिर झाड़ू लगानी, बर्तन करने, तो बस ये एक दो काम मेरे नहीं हैं, बाकी और तो सारे ही काम हैं। और ये भी बस मजबूरी में ही करने पड़ते हैं जब शरीर साथ नहीं देता ना, और घर के काम जिम्मेदारियाँ इतनी होती हैं। चलिए घर के काम भी कुछ नहीं, पर हमारे ना इधर उधर का काम ज़्यादा होता है, कब हमारे ना इधर उधर जाने का रहता है, तो बस ये रहता है कि और त्यौहार वगैरह मतलब हम काफ़ी बड़ा परिवार है तो हाँ त्योहारों में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। कभी किसी के बर्थडे है, कभी किसी के बर्थडे है तो वहाँ पे जाना पड़ता है। फिर अगर ये सब करके जाओ ना तो दूसरे के घर पे सिर्फ है ना खाने खाने के लिए पहुँचो, पर ऐसा अच्छा नहीं लगता है। इसी वजह से ना थोड़ा सा मैनेज करना पड़ता है। बड़े परिवारों में ये है बस थोड़ा मैनेज करके चलना पड़ता है। अगर अच्छी तरीके से अपना व्यवहार हमें बनाना है तो देखिए, और बनाना भी पड़ता है। देखिए बड़े परिवारों में आजकल तो सभी एकाकी हो गए हैं, सब अलग अलग रह रहे हैं, हम भी अलग हैं, पर यह है कि जब त्यौहार वगैरह होते हैं तब इतनी व्यवस्था हो जाती है ना, तो उस टाइम पे लगता है कि अगर ये झाड़ू पोछा बर्तन लेके बैठे ना तो सारा टाइम ही निकल जाएगा। इस चक्कर में जी बस ये है कि झाड़ू पोछा इसके लिए थोड़ी सी हेल्प भी ज़रूरी है। और जो चीज़ है ना छूट जाती है, मेरा तो मानना ये है कि जो चीज़ छूट जाती है वो फिर दोबारा से ना लगती नहीं है। हाँ ये है कि मतलब कभी इमरजेंसी में करना भी पड़ता है, जैसे छुट्टी वगैरह ले ली या फिर उनकी तबीयत ख़राब है तो देखिए वो आ नहीं रही तो करना ही पड़ता है। ऐसी कोई वो भी नहीं है कि आदत नहीं है, पर यह है कि वो रेगुलर बेस पे जो होता है ना झाड़ू पोछे बर्तन का, वो नहीं हो पाता। और फिर कुछ जब अपनी तबीयत भी सही ना हो ना तो हेल्प लेनी ही पड़ती है। तो जी बस यहाँ पर मैंने ये जो है टमाटर वगैरह का इसका जो छोंक है ना वो सिंपल सा जीरे में कर दिया, प्याज वगैरह मैं सुबह के टाइम तो।
लगाती नहीं क्योंकि भोग का रहता है, भोग भी लगाना होता है तो इस चक्कर में ना सुबह के टाइम पे बहुत ही कम होता है कि प्याज का काम हो। और होता है पर वो बहुत ही कम होता है। ये नहीं मैं बोलती कि नहीं होता होता है पर बहुत ज़्यादा कम होता है। कभी कभी होता है कि प्याज का होता है तो फिर दोबारा ये होता है कि मेरे पास कोई ऑप्शन होता है ना कि आज मैं भगवान जी को किसी और चीज़ का भोग लगा दूँगी तो इस, उस पर अगर ऑप्शन है तो मैं फिर ये प्याज का सुबह के टाइम लगा लेती हूँ, बना लेती हूँ मतलब। फिर उसके बाद अच्छी तरीके से गैस वगैरह साफ़ करनी होती है, फिर वही अपना खाना जो है वो बनाना होता है। बाकी जिस दिन ऑप्शन ना हो कि ये है कि ऑप्शन तो देखिए कभी कभी होता है कि भगवान जी को किसी चीज़ का लगा दो, बाकी तो डेली खाने का ही हमारे लगता है। और शुरू से ही लगता आया है खाने का, ऐसा नहीं मैं बोलती। जो चीज़ भी बना रहे हैं, ऐसा नहीं है कि उनके लिए कुछ अलग बन रहा है या हमारे लिए कुछ अलग बन रहा है। जो बन रहा है बस वो बिना प्याज लहसुन का सात्विक और सादा मतलब सा, साफ़ सुथरी तरीके से बना हो तो ये ना उनका भोग लगता है। अगर बिना नहाए का भी हो तो भी वो तो खैर लगता ही नहीं है। ठीक है जी तो यहाँ पर बस काले चने का काले चने हो जाएँगे रोटी हो जाएगी गुड़ रख लेंगे और बस यही सिंपल सा रहेगा। तो जो सिंपल हमारे ठाकुर जी का भोग लगेगा वही हम भी <laughs> ग्रहण कर लेंगे। मैं ये नहीं बोलती कि जो हम खा रहे हों अपने भगवान जी को खिलाएँ। तो मेरा तो यही है कि जो भगवान जी खा रहे हैं वो बस हमें उनके प्रसाद रूप में मिल रहा है। बस यहाँ पर देखिए दूध भी है ना एक तरफ़ रख दिया है गर्म करने और अपनी ना कॉफ़ी वगैरह बनाऊँगी। वो तो बस मेरी है ही आदत पीने की तो वो तो रहता ही है। और यहाँ पर बस दूध अच्छा खासा गर्म हो गया है और यहाँ पर पहले दे रही हूँ बेटे का आटा मैंने लगा ही लिया है और हो जाता है। सुबह के टाइम थोड़ा सा ऐसी जल्दबाजी होती है कि ना दो घंटे, तीन घंटे कहाँ हो जाते हैं वो कुछ पता ही नहीं चलता। तो यहाँ पर उसका दूध कर दिया है, चीनी डाल दूँगी और है ना कुछ उसका है ना दूध में डालने वाला था नहीं तो इसलिए सिंपल सा ही दूँगी। वो बोल रहा था कि है ना अब ये ना जब बच्चे की आदत ऐसी हो जाती है ना कुछ ना कुछ दूध में डाल के पीने की मतलब जैसे कभी हॉर्लिक्स, बॉर्नवीटा या फिर मेरे पास है ना कुछ नहीं तो चॉकलेट होती है ना डार्क चॉकलेट तो मैंने उसका ही पाउडर सा बना के रख रखा था तो वो ही डाल के दे देती थी। और नहीं तो है ना जैसे चाय का बर्तन होता है, जैसे चाय बनाई हो तुरंत तो उसमें दूध घुमा देती हूँ। बाकी है ना अब है ना वाइट मना करता है कि ना पिया नहीं जाता, तो कुछ बना के रख दूँगी उसके लिए भी दूध में डालने का। और यहाँ पर है ना मैं बस अपनी भी कॉफ़ी ये बना लूँगी। तो उधर उसका दे दिया है दूध और यहाँ पर अब बस मैं कॉफ़ी बना रही हूँ और जो बघार है ना वो हो रहा है अपने आप आराम से धीरे धीरे होता रहेगा। और जो चने थे ना वो भी अच्छी तरीके से जो हमारे उबल गए। हल्का सा नमक हल्दी और खाने का सोडा डाल दिया था। खाने का सोडे से क्या होता है ना कि जो डाइजेस्ट है ना वो बहुत अच्छी तरीके से हो जाते हैं ये चीज़ें, जैसे छोले, चने, राजमा। तो इसमें हल्का सा ना सोडा डाल दें तो।
हजम है ना बहुत अच्छी तरीके से हो जाते हैं। और यहाँ पर बस कॉफ़ी का पाउच निकाल लिया है, एक ही बच रहा है, देखिए पूरा पैकेट आता है। और यहाँ पर है ना मैंने बहुत सारे भर के रखे थे, डेली एक पैकेट पी लेती हूँ। और वो डांट भी बहुत खाती हूँ तुमने ना अपनी आदत बना ली, अब क्या करूँ, आदत बन गई है। कभी कभी किसी किसी को होता है ना, किसी के जैसे कभी मीठा नहीं खाता तो उसकी कमज़ोरी सी आने लगती है। ऐसे है ना मेरे या नमक नहीं खाते तो बीपी डाउन होने लगता है। मेरे जब तक कॉफ़ी नहीं पीती ना तो मेरे बहुत ज़्यादा कमज़ोरी सी रहती है। और बीपी डाउन में भी थोड़ा कॉफ़ी वगैरह पी लेना तो सही बैलेंस रहता है। तो जब से मैं ये डेली एक कप कॉफ़ी तो मेरा है और ये पीती हूँ ना तो थोड़ा बीपी है ना जो मेरा लो रहता है तो वो भी नॉर्मल रहता है। तो बस यहाँ पर ये जो है थोड़ा रसोई वगैरह भी समेट दूँगी और इसकी डिब्बी वगैरह निकाल दी है जो लेके जाएगा। और नहीं डिब्बी नहीं है ये तो बर्तन है, बर्तन वगैरह समेट रही हूँ। और खाने में तो टिफ़िन में ये रोटी दे दूँगी और क्या करूँगी डिब्बी में छोले डाल के दे दूँगी। यहाँ पर बस थोड़ा सा समेटा समाटी भी कर दूँगी साथ के साथ, एक्स्ट्रा कुछ भी काम नहीं हो पा रहा। सर्दी में तो बिल्कुल भी कुछ नहीं हाथ पैर चल पा रहे, बस ये लग रहा है कि खाना बन जाता है वो ही बहुत है, है ना। और इतनी ज़्यादा सर्दी है और एक छोटे भी दिन हो रहे हैं तो छोटे दिन की वजह से है ना तो थोड़ा सा ये भी रहता है, बहुत जल्दी जल्दी सारे काम निपटाने पड़ते हैं। इतने बस ये नाश्ते वगैरह का ही निमटता है, वीडियो एडिट करती हूँ, इतने में बज गए दो ढाई, फिर वही अपना शाम का काम शुरू। बस यहाँ पर कॉफ़ी लेके आ गई और ये देखिए आप देख रहे होंगे भाजी, मतलब यहाँ पे ना कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। मैं बोल रही ना अभी है ना ऊपर जो हमारे किराएदार है तो उनके यहाँ से वो दे के गई थी, उनके ना किसी की सगाई थी तो वहाँ से आ गया है ये, और मिठाई के डिब्बा आ गया है, मतलब चलता ही रहता है, कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। तो ये भी हटाऊँगी मैं, अलग डिब्बे में करके रखूँगी क्योंकि खुला ही रखा है। तो बस जी कॉफ़ी पी के आ गई हूँ यहाँ पे। और ये ना ओह सॉरी, कॉफ़ी पी के तो जी हमने खाना वगैरह खा लिया था, कपड़े धो लिए थे। अब मैं सीधी मिल रही हूँ आपसे अब शाम को। थोड़े से चने बच रहे हैं और इसके बीच में मैंने कुछ भी शूट नहीं करा, वही वही क्या दिखाऊँ, रोज़ की रोज़ कपड़े धो रही हूँ, सुखा रही हूँ, कुछ अलग सा हो तो आदमी दिखाए भी। तो मुझे तो ऐसा ही लगता है कि आ, कुछ अच्छा सा भी नहीं लगता कि क्या दिखाऊँ मैं रोज़ की रोज़। तो चलिए जो है छोटा सा यही सही। तो यहाँ पर देखिए मैंने ना ये तेल डाल लिया है और मैं ना ये आज पुलाव बना रही हूँ। कुछ दिमाग में चलती रहती है कि कुछ ना कुछ नयापन करने की, तो करती ही रहती हूँ मैं। तो मैं यहाँ पे ना चावल मैंने भिगो के रख दिए थे, तो मैं किस तरीके से बना रही हूँ तो आप भी देख लीजिए। वैसे कुछ नया नहीं है, I think सब सभी लोग बनाते होंगे इस तरीके से, पर मैं कुछ बस आज मन में हो गया कि ऐसे ही कर लेती हूँ, तो बस मन हुआ तो इस तरीके से बना रही हूँ। तो बस तेल, हींग, जीरा, राई डाल दिए और हरी मिर्च डाल दी है बस यहाँ पर सरसों के तेल में। और ये ना टमाटर पीस लिया था मैंने एक तो ये भी डाल दूँगी। तो आज मैंने टमाटर वाले पुलाव बना रही हूँ। ज़्यादा नहीं, पर हाँ एक टमाटर बहुत है, ज़्यादा नहीं मैंने लिया टमाटर, क्योंकि चनों में भी डल रहा है, इसमें भी हो जाएँगी तो थोड़ा खट्टा खट्टा पन्ना हो जाए। और ये भी है कि चलिए सफ़ेद वाले कुकर में छोंकती तो ये है कि टमाटर वगैरह भी ये चीज़ें ना खाई जाएँगी, थोड़ा सा हेल्दी सा हो जाएगा और कुछ नहीं। तो यहाँ पर बस टमाटर, ये सारा जो कप था वो भी साफ़ कर दिया है और टमाटर का जो ये पेस्ट है इसमें मैं सारे मसाले वगैरह डाल दूँगी। नमक थोड़ा हल्का रखूँगी क्योंकि चने भी थोड़े स्पाइसी से बने थे तो नमक मिर्च जो है ना वो हल्का ही जाएगा। तो यहाँ पर बस थोड़ा डाल दूँगी और ये पानी मैंने <laughs> डाल दिया था तो ना थोड़ा ज़्यादा हो गया। जब तक ये पानी सारा ख़त्म नहीं हो जाएगा ना तब तक इसको भूनना पड़ेगा। तो यहाँ पे मिर्ची डाल दी है लाल और हल्दी पाउडर डाल दिया है और हल्का सा नमक डालूँगी, धनिया पाउडर डालूँगी बस, इसके अलावा और कुछ नहीं। क्योंकि मुझे थोड़े से चने रखे थे तो एक एक प्लेट हमारे वो ही हो जाएँगे। और है ना शाम के टाइम में ना कुछ ऐसा ही मन करता है, नहीं हैवी हैवी खाने का मन होता। रोटी भी है जिसको खानी होगी तो ले लेगा, बाकी मुझे नहीं लगता कि कोई लेगा क्योंकि हस्बैंड जी कहीं बाहर गए थे तो वो दोपहर में खाए आए थे तो बोल रहे थे कि मैं नहीं भी खाने का। मैंने कहा नहीं मैं बना रही हूँ, एक बार टेस्ट करके देख लेना आप कैसे लगेंगे। तो ये ये बस देखिए यहाँ पर ये जो पानी है ना इसका हल्का सा थोड़ा कम हो गया है, कम क्या बिल्कुल ही कम कर दिया है मैंने। तो थोड़ा सा पाँच मिनट तो लगे हैं पर ये अब ये जो पानी है ना इसका बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है। ये टमाटर बचे हैं और टमाटर का अच्छा खासा पेस्ट ये हमारा हो गया तैयार। जो चावल है ना मैंने कम से कम आधा पौना घंटा पहले भिगो दिए थे। भिगो के रख दो ना तो बहुत अच्छे से बनते हैं। और यहाँ पे ना हल्के हल्के हाथ से इन्हें चला रही हूँ जिससे टूट ना जाए। बस जी, फिर इसके अंदर जितना भी पानी की ज़रूरत होगी ना वो डाल दूँगी। और हमारे ना बड़े फर्स्ट क्लास है ना बहुत ही अच्छे, सच में बहुत टेस्टी है ना ये पुलाव बन के हुए थे तैयार। एक बार और बनाऊँगी पर अलग तरीके से बनाऊँगी, सारी सब्ज़ियाँ वगैरह डाल के, तो वो भी देखती हूँ वो कैसे बनते हैं। और उसमें टमाटर भी थोड़ा ज़्यादा ही डालूँगी। आज तो बस ऐसे ही जल्दबाजी में ये था कि कुछ अलग सा बनाऊँ तो बस ये करके मैंने ये टमाटर वाले चावल बना लिए। और कढ़ाई में ही बनाए, कोई कुकर में भी नहीं बनाए और बहुत ही अच्छे बने। और बस यहाँ पे जितना पानी की ज़रूरत होगी ना तो उतने मैं यहाँ पर पानी जो है इसमें डाल दूँगी। और बस जी हमारे बहुत ही टेस्टी से चावल बन जाएँगे। और जैसे ज़्यादा लाल करने थे तो ज़्यादा टमाटर डाल दूँगी, पर यह है कि मुझे ज़्यादा लाल करने ही नहीं थे। ये है कि थोड़ा सा टमाटर का जो है ना फ्लेवर आ जाता। तो यहाँ पर देखिए ये लगता है कि ना टमाटर हमारे, वो टमाटर डाल रखे हैं तो खट्टे की वजह से चावल गलेंगे कि नहीं, पर आराम से गल जाते हैं अगर चावल जो है ना भीगे हुए हों। यहाँ पर बस थोड़ा सा नमक डाला है क्योंकि जो चने बन रहे थे ना, काले चने सब्ज़ी वाले तो उसमें भी था नमक तो यहाँ पर इतना ही डाला है जिससे ना दोनों चीज़ मिला के खारी खारी सी ना लगे। तो बस देखिए यहाँ पर ये इतना पानी इसके लिए बहुत है। अब इसको सिम आँच करके मैं रख दूँगी, इतने आरती वगैरह करूँगी, उसके बाद हम लोग खा लेंगे खाना। तो जी बस यहाँ पर ढक दिया है। अब इसका काम है पकने का, अब हम अपन चलते हैं, हम मैं करती हूँ आरती वगैरह। तो बस जी आज का मेरा ऐसे ही छोटा सा रूटीन था और आज बस ऐसे ही रहा और कुछ मैं नहीं दिखा पाई। तो I hope आप लोगों को अच्छा लगे। तो अच्छा लग रहा होगा, अगर अच्छा लग रहा होगा तो ऐसे ही देखते रहिएगा। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। फिर से मिलूँगी सभी को, राधे राधे, बाय बाय।